जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में श्रवण कुमार खंडकाव्य से रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनने वाले हैं सबका आज की इस वीडियो में हल करने वाला हूं। जी हां दोस्तों, बोर्ड एग्जाम में आपसे चरित्र चित्रण भी पूछा जाएगा, प्लस श्रवण कुमार खंडकाव्य का सारांश भी पूछा जाएगा। एक एक चीज़ आपको मैं बेहतरीन तरीके से समझाऊंगा कैसे आपको एग्जाम में लिखना है ताकि आपको पूरे अंक मिले, ठीक है। यानी कि मात्र एक इस छोटी सी वीडियो में आपका श्रवण कुमार खंडकाव्य से रिलेटेड पूरे डाउट खत्म हो जाएंगे। प्लस इन चीज़ों को मैं इतना बेहतरीन तरीके से बताऊंगा कि आप सीधा जा कर के एग्जाम में छाप देंगे, आपको बिल्कुल भी रटना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, वीडियो अंत तक देखिएगा। पहले मैं आपको चरित्र चित्रण बताता हूं, उसके बाद फिर श्रवण कुमार खंडकाव्य का सारांश बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए, ऐसे ही आपको एग्जाम में श्रवण कुमार खंडकाव्य हेडिंग डालना है, वो काले पेन से, ठीक है। इस पेन से आप डार्क पेन से डाल देंगे, इसके बाद नीचे लाइन खींच देंगे और श्रवण कुमार का चरित्र चित्रण ऐसे ही हाईलाइटेड लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद देखो, किसी का भी आप चरित्र चित्रण लिख रहे हैं, सबसे पहले आपको लिखना है कि श्रवण कुमार खंडकाव्य के आधार पर श्रवण कुमार का चरित्र चित्रण इस प्रकार है, ठीक है। तो चलिए लिखते हैं, ठीक है। इसके बाद हम कम से कम पांच हेडिंग लिखेंगे, कम से कम, ठीक है। वो भी अपने हिसाब से बना बना करके, एकदम बना बना करके। मैं कोई भी क्वेश्चन बैंक, कोई भी बुक वगैरह साइड में नहीं लिया हूँ, एकदम आसान तरीके से आपको बताऊंगा कैसे चरित्र चित्रण बनाना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पहली हेडिंग आप लोग देख सकते हो कि श्रवण कुमार अपने माता पिता के परम भक्त थे, ठीक है ना। तो पहली हेडिंग तो आप लोग यही रख सकते हो, माता पिता का भक्त, ठीक है। ध्यान देना कैसे चरित्र चित्रण लिखेंगे, आप लोग लिख दीजिए माता पिता का भक्त, ये आपकी पहली हेडिंग हो गई, ठीक है। ध्यान देना, बहुत सिंपल तरीके से बताऊंगा। इसके नीचे आप लोगों को तुरंत एक लाइन खींच देना है फड़ाक से, ठीक है, तुरंत फड़ाक से ऐसे, ये हो गई लाइन, ठीक है। आप लोग अच्छे से खींचिएगा, मैं जल्दीबाजी के चक्कर में लाइन थोड़ा टेढ़ी कर दिया हूँ। अब देखिए ऐसे हो गया माता पिता का भक्त। इसमें आप लोग क्या क्या चीज़ें लिख सकते हैं, जैसे लिख देंगे कि श्रवण कुमार अपने माता पिता के परम भक्त थे, ठीक है। वो अपने माता पिता की हर आज्ञा का पालन करते थे, हमेशा माता पिता की सेवा करते थे, ठीक है। ऐसी ही चीज़ें लिखना है। और ध्यान देना, अभी जब मैं ये पूरी चीज़ें लिखूंगा ना तो चार से पाँच लाइन पूरी भर जाएगी, ठीक है ना। तो चलिए लिख लेते हैं, फिर आपको बताते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने लिख दिया कि श्रवण कुमार अपने माता पिता के परम भक्त थे, उनका पूरा दिन उनके माता पिता की सेवा में व्यतीत होता था, वह अपने माता पिता की प्रत्येक आज्ञा का पालन करते थे। बताइए अगर एक भी शब्द आपको इसमें रटने वाला मिला हो, ठीक है। ऐसे आप लोग पहली हेडिंग में चार से पाँच लाइन लिख देंगे, ठीक है। अब आपको डालना है नई हेडिंग, इसमें आप लोग क्या बना करके लिख सकते हो। देखो, गुणधर्म उनके अंदर रहे हों या ना रहे हों, आपको चरित्र चित्रण में अच्छा ही लिखना है, खराब नहीं लिखना, ठीक है ना। कि अब अगर आपसे रावण का चरित्र चित्रण पूछा जाए तो आप उसमें हरामी थोड़ी लिख देंगे, बिल्कुल भी नहीं लिखेंगे, ठीक है ना। आप भी उसमें लिखेंगे वीर पुरुष था वो भी, ठीक है ना, क्योंकि युद्ध तो वो भी अच्छे से कर लेता था, लेकिन घमंडी था, बात यही है, ठीक है ना। तो आपको कुल मिला करके चरित्र चित्रण में अच्छी अच्छी चीज़ें ज़्यादातर फोकस करना है। जैसे आप लोग सेकेंड हेडिंग यहाँ पर डाल देंगे, जैसे वो क्या, क्या कह सकते हैं कि परिश्रमी थे, हमेशा अपने माता पिता के लिए पानी लेकर आते थे, ठीक है, उनको जो है खाने की व्यवस्था करते थे, वो अंधे थे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप लोग लिख सकते हो मेहनती या परिश्रमी, ठीक है, मेहनती, ऐसे आप लोग लिख देंगे, या फिर परिश्रमी आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। और इसके नीचे आप लोग लाइन खींच देंगे। देखिएगा एक एक चीज़ आपको बताऊंगा, रटना बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो अब मेहनती हेडिंग में आप लोग क्या क्या लिख सकते हो कि जैसे श्रवण कुमार एक बहुत ही परिश्रमी बालक थे, ठीक है, ऐसे आप लिख सकते हैं। वो अपने माता पिता के सेवा करने में सारा दिन बिताते थे। ध्यान देना रहेंगी यही चीज़ें, हल्का फुल्का चेंज करना है, ठीक है। वो माता पिता के लिए खाने पीने की व्यवस्था भी करते थे, उनको पीने के लिए जल लेने जाते थे, ठीक है, और अपने आश्रम की व्यवस्थाओं का देख रेख करते थे। इससे सिद्ध होता है कि वह एक मेहनती बालक थे, ठीक है। तो चलिए लिखते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने लिख दिया कि श्रवण कुमार बहुत ही परस परिश्रमी थे, वह सारा दिन कठिन परिश्रम करते थे, वह पूरे परिवार की देख रेख करते थे, परिवार के भरण पोषण के लिए वह परिश्रम करके व्यवस्था करते थे, ठीक है। आगे आप लोग लिख सकते हो कि माता पिता को पीने के लिए वह पानी लेने भी गए थे, और इसी में लिख देंगे इससे सिद्ध होता है कि वह एक मेहनती पुरुष थे, ठीक है। ऐसे आप लोग लिख देंगे। देखिएगा इतना हमने लिख लिया है, एक भी चीज़ें अभी तक हमने रटा नहीं है, ठीक है। अगली हेडिंग आप लोग लिख सकते हो, देखिए यहाँ पे अगली हेडिंग आप लोग लिख सकते हो सत्यवादी, ठीक है। सत्यवादी भी लिख देंगे, क्योंकि जब उनको क्या लगा था, बाण लगा था ना, तो क्या हुआ था, दशरथ से उन्होंने अपना पूरा परिचय बता दिया था, ठीक है ना। दशरथ से उन्होंने अपना पूरा परिचय बता दिया था। तो वही चीज़ें यहाँ पे हम लिख देंगे कि श्रवण कुमार एक सत्यवादी पुरुष थे, ठीक है। आप लोग ऐसे लिख सकते हो, या फिर लिख सकते हो कि श्रवण कुमार एक सत्यवादी बालक थे, वो हमेशा सच बोलते थे, माता पिता से कभी भी झूठ नहीं बोलते थे, ठीक है। यही चीज़ें बढ़ा चढ़ा करके लिखना है दोस्तों, कुल मिला के बात यही है। चरित्र चित्रण में हमें अच्छी अच्छी चीज़ें ही लिखना है, ठीक है। और ऐसे ही आप लोग लिखेंगे कि वह किसी से भी कुछ नहीं छिपाते थे, ठीक है ना, कभी भी कुछ नहीं छिपाते थे, हमेशा सत्य का साथ देते थे। यही चीज़ें आपको बना बना करके लिखना है। तो चलो मैं लिखता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने लिख दिया कि श्रवण कुमार एक सत्यवादी बालक थे, वह हमेशा सत्य का साथ देते थे। दशरथ द्वारा उनके बाण लगने पर वह अपने कुल और माता-पिता के बारे में सच्चाई से बता दिए, इससे उनके सत्यवादी होने का प्रमाण मिलता है, ठीक है ना। बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझिएगा, एक एक चीज़ मैं आपको अच्छे से समझा रहा हूँ, ठीक है ना। अब देख लीजिए इतना आप लोगों ने लिख दिया, इतना पूरा, ठीक है। अब चौथी हेडिंग की तरफ चलते हैं। तो देखिए आगे हम हेडिंग बना सकते हैं दोस्तों कि वो संस्कार से युक्त थे, ठीक है ना। हमेशा संस्कार जो है संस्कार का पालन करते थे, अपने कुल की इज्जत लाज का उनको अच्छी तरह से अनुभव था, ठीक है ना। कुल मिला के यही चीज़ें आपको थोड़ा बहुत बना करके लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग लिख सकते हो दोस्तों संस्कारी, क्या लिख सकते हो, संस्कारी, ठीक है। ये हो गया आपकी अगली हेडिंग। एक एक चीज़ समझिएगा अच्छे से, अभी मैं आपको सारांश बेहतर तरीके से लिखना बताऊंगा, वीडियो में अंत तक जुड़े रहें, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिख देंगे कि श्रवण कुमार एक संस्कारी पुरुष थे, ठीक है ना। आगे आप लोग लिख सकते हो कि वो हमेशा कर्म एवं अपने संस्कारों को महत्व देते थे, ठीक है ना, संस्कारों को महत्व देते थे और संस्कार से युक्त उनका जीवन बहुत ही पवित्र था, ठीक है ना। ऐसे ही आपको बना करके लिखना है। तो चलिए मैं लिखता हूँ।
तो देखिए दोस्तों, मैंने लिख दिया कि श्रवण कुमार एक संस्कारी पुरुष थे। उन्होंने अपने कुल को अपने संस्कार के बल पर आगे बढ़ाया। आजीवन उन्होंने सच्चाई का मार्ग अपनाया। वह हमेशा अपने माता-पिता का सम्मान करते थे, ठीक है, ये हो गया। और आगे बना करके लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो कि वह हमेशा अपने माता-पिता का सम्मान करते थे। इससे प्रमाण मिलता है कि वह एक संस्कारी पुरुष थे, ठीक है। चलते हैं अगले पेज पे। तो दोस्तों हम आ चुके हैं नेक्स्ट पेज पे। यहाँ पे हम हेडिंग क्या बना सकते हैं, देखो जैसे ही श्रवण कुमार को बाण लगा उनको तनिक भी गुस्सा नहीं आया, ठीक है ना। इससे हम कह सकते हैं कि वह एक सरल स्वभाव वाले थे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप लोग पांचवी हेडिंग डाल देंगे, सरल स्वभाव वाला, ध्यान देना, ठीक है, सरल स्वभाव वाला, ये हो गया आपका अगली हेडिंग, ठीक है, सरल स्वभाव वाला। ऐसे आप लोग हेडिंग डाल देंगे और इसके नीचे लाइन खींच देंगे, ठीक है, ऐसे। अब आगे हम आप लोगों को बताते हैं कैसे लिखना है। जैसे इसमें आप लोग लिख सकते हो कि श्रवण कुमार सरल स्वभाव वाले व्यक्ति थे, ठीक है ना, यानी दशरथ द्वारा उनके बाण लग भी जाने पर उन्होंने दशरथ को बुरा भला नहीं कहा, ठीक है ना, उनका सम्मान किया, उनसे उनका परिचय पूछा, ठीक है ना, जो है अच्छे से पूरा वार्तालाप किया, उनके ऊपर क्रोध भी नहीं दिखाया, तनिक भी उनको क्रोध भी नहीं आया। इससे हम कह सकते हैं कि श्रवण कुमार एक सरल स्वभाव वाले व्यक्ति थे, ठीक है ना। तो ऐसे ही आपको लिखना है। चलिए मैं बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने लिख दिया कि श्रवण कुमार एक सरल स्वभाव वाले बालक थे, ठीक है, वाला नहीं वाले लिख लेना, ठीक है, वाले बालक थे। उनके मन में किसी भी प्रकार का कोई ईर्ष्या द्वेष, ठीक है, ईर्ष्या द्वेष, छल कपट एवं क्रोध नहीं था। दशरथ द्वारा बाण मार दिए जाने पर भी उन्होंने दशरथ को भला बुरा नहीं कहा, ठीक है। इससे प्रमाण मिलता है कि वह एक सरल स्वभाव वाले व्यक्ति थे। अब लास्ट में आपको निष्कर्ष हेडिंग डालना है, ठीक है, निष्कर्ष, ध्यान देना, ऐसे आप लोग हेडिंग डाल देंगे। और इसमें आपको कैसे लिखना है, इसमें आप लोगों को लिखना है इस प्रकार हम कह सकते हैं कि, ठीक है, इस प्रकार हम कह सकते हैं कि, कह सकते हैं कि श्रवण कुमार, श्रवण कुमार एक मातृ पितृ भक्त, ठीक है, मातृ पितृ भक्त आज्ञाकारी, आज्ञाकारी माने जो माता पिता की आज्ञा करता हो, ठीक है। अब जितनी भी आपने हेडिंग्स बनाई है ना, सबको अलग अलग करके लिख दो, ठीक है। आज्ञाकारी, और यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, सरल स्वभाव वाला, ठीक है, सरल स्वभाव वाले, स्वभाव वाले महापुरुष थे या व्यक्ति थे या बालक थे, ऐसे आप लिख सकते हो, ठीक है।
ऐसे आप लोग यानी जितने भी अभी तक हेडिंग बनाए हो ना, सबको कामा लगा लगा करके यहाँ पे आपको लिख देना है। तो इस तरीके से इनका आपको चरित्र चित्रण लिखना है। अब चलिए देखते हैं कि श्रवण कुमार खंडकाव्य में सारांश से रिलेटेड कैसे प्रश्न बनेंगे। तो देखिए दोस्तों, मैंने श्रवण कुमार खंडकाव्य का पूरा सारांश लिख लिया है। अब देखिए इसमें कैसे कैसे प्रश्न आएंगे, ये चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले देखो, एक प्रश्न तो आपका ये आ सकता है कि श्रवण कुमार खंडकाव्य का कथानक संक्षेप में लिखिए। अब कथानक संक्षेप में लिखने का मतलब ये है कि पूरे खंडकाव्य का सारांश यानी जितने भी सर्ग हैं सबका सारांश आपको थोड़ा थोड़ा लिख करके पूरा, यानी आठों सर्ग का सारांश आपको थोड़ा थोड़ा लिख करके दो पेज में लिख देना है, ठीक है, ये बात हुई। अब देख लो, अगर आपसे किसी स्पेसिफिक सर्ग का पूछे, जैसे श्रवण कुमार खंडकाव्य के तृतीय सर्ग का सारांश लिखो या श्रवण कुमार खंडकाव्य के चतुर्थ सर्ग का सारांश लिखो, तो उसमें आपको उसी सर्ग का सारांश लिखना है, लेकिन कैसे लिखना है, डिटेल में लिखना है, ठीक है, बड़ा लिखना है। तो चलिए देखते हैं इसमें कैसे कैसे प्रश्न बनेंगे, तो कैसा आपको आंसर देना है। तो देखिए, अगर आपका कथानक पूछेगा, कथानक पूछेगा ना, तो आपको करना क्या है, सेम ऐसे ही टाइप कर देना है जैसे यहाँ पे मैं पूरा लिखा हूँ, ठीक है। जैसे देखो, श्रवण कुमार खंडकाव्य आठ सर्गों में विभक्त है, जिसका सर्गवार सारांश इस प्रकार है, ठीक है। अब देखिए प्रथम सर्ग, इसमें कोष्ठक में सर्ग का नाम लिख देंगे अयोध्या। और ध्यान देना, अगर आपको सर्ग का नाम याद ना आए ना तो आप बिल्कुल भी नाम मत लिखना, ठीक है। जब याद रहे तभी लिखना, जब याद ना रहे तो किसी भी में आपको सर्ग का नाम नहीं लिखना है। और यहाँ पे याद रहे तो दोनों में, तीनों में, यानी जितने भी है सब में लिखना है। जैसे देखिए, इस सर्ग में अयोध्या नगरी की स्थापना, उसका नामकरण एवं उसकी अन्य विशेषताओं का वर्णन है, ठीक है। अयोध्या में सभी जगह नैतिकता और सदाचार विद्यमान है। इस सर्ग में अयोध्या के सुंदर वातावरण का भी वर्णन है, ठीक है। ऐसे मनमोहक वातावरण में राजा दशरथ शिकार करने की योजना बनाते हैं। ये आपका प्रथम सर्ग का संक्षिप्त सारांश हो गया, ठीक है। अब देखिए, जो जो सर्ग इंपॉर्टेंट है मैं अभी आपको बताऊंगा, यानी जो जो सर्ग मैं आपको बता दूं उन उन सर्गों का आपको पूरा यानी बड़ा सा सारांश याद करना है, ठीक है। ये देखिए द्वितीय सर्ग, इसमें लिखेंगे आश्रम, यानी इस सर्ग में श्रवण कुमार और उनके माता पिता के निवास स्थान का वर्णन है। इस आश्रम में यानी इस आश्रम में सर्वत्र सुख शांति है। आश्रम के शांत वातावरण में ही श्रवण कुमार अपने माता पिता की सेवा करने में लगे रहते हैं, ठीक है। अब देखिए तृतीय सर्ग, इस सर्ग का नाम है आखेट। तो ध्यान देना, खासकर इस सर्ग का ज़्यादा डिटेल में पूछा जाता है कि तृतीय सर्ग का सारांश आपको यानी अच्छे से विस्तृत वर्णन करना है, तो वहाँ पर आपको बड़ा लिखना है। देखिए, इस सर्ग में दशरथ मृग शावक के वध का स्वप्न देखते हैं तथा श्रवण कुमार अपने माता पिता की आज्ञा से जब जल लेने के लिए जाते हैं तो उसे कुछ अपशकुन होने की आशंका रहती है, ठीक है।
दशरथ सुबह होते ही वन में जाते हैं, जहां पर वह नदी में पात्र डूबने की ध्वनि को किसी जानवर की ध्वनि समझकर बाण चला देते हैं, जो जाकर श्रवण कुमार को लग जाता है। ठीक है, यहाँ पे ये पेज कट गया है दोस्तों, चलते हैं अगले पेज पे। तो देखिए दोस्तों आ चुका है चौथा सर्ग, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिस पर मैंने इंपॉर्टेंट लिखा हुआ है, ठीक है ना। चतुर्थ सर्ग का नाम है श्रवण। इसमें लिखेंगे कि बाण लगने पर श्रवण विलाप करता है, जिससे दशरथ घबरा जाते हैं। ठीक है, दशरथ श्रवण कुमार से उसका परिचय पूछते हैं। श्रवण कुमार दशरथ को अपने माता पिता के लिए पानी ले जाने के लिए कहते हैं। दशरथ पानी लेकर पश्चाताप करते हुए आश्रम की ओर चल देते हैं। अब आपको पंचम सर्ग का नाम भी यहाँ पर डाल देना है, जो भी हो, ठीक है। जैसे देखिए, इस सर्ग में दशरथ के दुखी मन से पश्चाताप करते हुए आश्रम पहुँचने की कथा का वर्णन है। अब षष्ठ सर्ग देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे पूछा जाता है, तो आपको षष्ठ सर्ग का थोड़ा और डिटेल में बड़ा लिखना है जब आपको इस स्पेसिफिक षष्ठ सर्ग के बारे में पूछा जाए, ठीक है। इस सर्ग का नाम है संदेश। इसमें लिखेंगे दशरथ उनके माता पिता को सारी कथा बताते हैं, जिससे वो करुण विलाप कर उठते हैं और अपने मृतक पुत्र को स्पर्श करने के लिए दशरथ के साथ चल देते हैं। अब देखिए सप्तम सर्ग, इसका नाम है अभिशाप। इसमें लिखेंगे श्रवण कुमार के माता पिता जब मृतक पुत्र के शरीर को स्पर्श कर लेते हैं तो बहुत दुखी होते हैं और क्रोध में आकर के दशरथ को श्राप दे देते हैं और कहते हैं कि जिस प्रकार हम पुत्र शोक से दुखी हैं, उसी प्रकार तुम भी पुत्र वियोग में अपने प्राण त्यागोगे। अब देखिए अष्टम सर्ग, जो कि है निर्वाण, ठीक है। इसमें लिखेंगे कि साप के कारण दशरथ अत्यंत दुखी होते हैं तथा श्रवण कुमार के माता पिता भी प्राण त्याग देते हैं और यहाँ से इस खंडकाव्य की कथा वस्तु समाप्त हो जाती है, ठीक है। तो ऐसे ये पूरा खंडकाव्य खत्म हुआ। अगर आप सभी को इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप लोगों को टेलीग्राम पे जाना है, Learn With Rp लिखना है, मेरा चैनल आएगा, वहाँ पर इसकी पीडीएफ मैं शेयर कर दूंगा, चरित्र चित्रण और सारांश दोनों का, ठीक है ना। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, दोस्तों के पास शेयर करना। मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।